हाई गाईज मैं हूँ प्रीती और आप देख रहे हैं यह knowledge bank information video इस हफ़ते के लिए तो यहाँ पे बहुत ही interesting topic आपको दिख रहा है आपकी screen पे यह एक ऐसा topic है जो मैं काफी समय से आपके साथ discuss करना चाहती थी और यह जो topic है यह topic मैंने क्यों discuss करना decide किया just because कि यह जो है life span के prediction मतलब जीवन किसका आयूश्य कितना है उसके बारे में prediction उसके बारे में भविश्यवानी करना यह जो सवाल है यह सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला सवाल है और मैं आपको बता हूँ कि मैंने यह बहुत सारे दोस्त है जैसे आपको शायद पता हो या नहीं हो लेकिन मैं tarot card reader हूँ मैं भविश्य देखती हूँ tarot card के द्वारा तो जितने भी लोग भविश्य देखने वाले इंसान के पास चाहते हैं उन्हें हमेशा यह सवाल तो बहुत ही ज्यादा common रहता है यह दस में से नौ लोग यह सवाल जरूर पूछेंगे इसलिए मुझे यह discuss करना था बिकिस मेरे बहुत सारे दोस्त हैं जो नहीं tarot card readers है पर यह वह astrologers भी है मतलब जियोतिश भी है फिर crystal ball gazing भी करते हैं पामिस्ट्री यह रेखा हाथों की रेखाओं को पढ़ना और numerologist अंक्षास्त्री ऐसे बहुत सारे मेरे दोस्त हैं जिनके साथ मैं इस तरह के discussion आए दिन करती रहती हूँ तो इसलिए मुझे यह discuss करना था because बहुत ही ज्यादा ऐसी मानियत आए चल रही है कि जो लोगों को believe नहीं करना चाहिए especially इस topic को लेके life span के predictions you know कितने सच हो सकते हैं या फिर करवाने चाहिए कि या नहीं करवाने चाहिए तो जुड़े रहे मेरे साथ इस वीडियो में हम यहाँ पर बहुत ही interesting यह कुछ बातें यहाँ पर discuss करने वाले हैं और discuss करें उससे पहले subscribe button को click के जिए and जो उसके side पे जो छोटा सा bell है उसे click करना ना भूले because यह जो bell है यह आपको मेरे जब भी नए नए वीडियो अपलोड होते हैं आपको notifications देगा ताकि आप तुरंत ही मेरे वीडियो देख पाएं जैसे ही upload होते हैं I know first day first show type okay तो yes okay तो देखते हैं do predictions for life span fall true मतलब यह जो बहुत ही जादा common सवाल है जो मुझे आपके साथ discuss करना है शायद आपके लिए common सवाल नहीं है लेकिन मेरे लिए common है because मैं भविश्य देखती हूँ मेरे बहुत सारे friends ऐसे हैं जो भविश्य देखते हैं अलग-अलग तरह से tarot cards के द्वारा palmistry जो जोतिश शास्त्र करते हैं वगेरा तो हम सभी लोग आए दिन यह जो topic है यह जो सवाल है उसे discuss करते रहते हैं तो इसका एक बहुत ही सरल बहुत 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 ज्यादा सरल जवाब है और वो है नहीं तो येस उसका जवाब ना है चाहे वो इनसान कितना भी ज्यादा perfect और accurate predictions ना करता हो और फिर भी कोई भी ऐसा इनसान आज तक जन्मा नहीं है कि जो बहुत बहुत perfectly future predict कर पाए कि किसी इनसान का आयूश्य कितना है तो ये जो बात है आप ध्यान में रखिए और इसके अलावा हम कुछ और देखते हैं और यहां पर या astrology, tarot, palmistry, face reading, several other methods मतलब बहुत ही ज़्यादा अलग अलग दूसरी जो ऐसे methods है उसके द्वारा भी आज तक ऐसी कोई method ऐसी कोई पधती नहीं बनी है कि जिसके द्वारा किसी भी इनसान का आयूश्य कितना है उसे perfectly ना पा जाए उसे perfectly predict किया जाए और ये ना ही अलग-अलग methods के लिए है लेकिन जो इनसान perfect predictions करते हैं उनके लिए भी same thing है चाहे कोई इनसान आपको you know stamp paper के उपर लिखके बताए कि उनके predictions बहुत ज़्यादा perfect और बहुत ज़्यादा accurate होते हैं फिर भी कोई भी इनसान आज तक किसी भी इनसान का life span perfectly predict नहीं कर सकता वो हम देखेंगे क्यों और कैसे अब यहाँ पर सबसे ज़्यादा और सबसे immediate सवाल जो आपके मन में आता है वो है क्यों आपने कई ज़्यादे लोगों को देखा होगा कि जो अलड़ी प्रेडिक्ट करते हैं जिन्हों ने जो शायद इतने ज्यादा perfectly बताते हैं कि मेरे predictions बहुत ज्यादा accurate रहते हैं ऐसे लोग भी आपको बताएंगे कि आप depend हो सकते हैं मेरे prediction बिल्कुल perfect हैं लेकिन ऐसे लोगों की भी predictions लाइफ स्पैन के बारे में accurate नहीं हो सकते हैं और वो क्यों वो हम देखते हैं अब लाइफ स्पैन किसी भी इनसान का चाहे वो साधारन इनसान हो या फिर कोई बहुत ही ज्यादा powerful योगी हो योगी की बगर बात करें तो ऐसी बहुत सारी methods होती हैं कि जो वो करते हैं कि जिसके द्वारा आयूशय बढ़ाया जा सकता है लेकिन यह जो predictions की हम बात करते हैं कि अगर आप मानते हैं कि कोई powerful इनसान है कि जो अपना life span change कर सकता है तो शायद उसके लिए ये बात सही नहीं हो सकती है लेकिन शायद कोई ordinary इनसान के लिए तो life span predictable हो सकता है अगर आपको ऐसा लगता है तो वो भी सही नहीं है किसी भी इनसान के लिए life span predict नहीं किया जा सकता just because you know if a person has a desire to live after his or her predicted life span period is over okay तो अगर किसी भी इनसान का life span किसी ने predict किया है और अगर वो समय खतम हो जाता है लेकिन फिर भी अभी जैसे हम बात करें जैसे वो इनसान कुछ समय जी रहा है लेकिन तब क्या होता है अगर उस इनसान के लिए कोई नहीं इच्छा कोई नया desire कोई नया सपना अगर उस इस इनसान के माइन में आए जो उसको लगे के नहीं यह तो मुझे अभी के अभी चाहिए यूनों हम इनसानों के लिए एक बात सही है कि इनसान जो भी डिजायर करता है इच्छा होती है जो इच्छाएं होती है सपने होते हैं, डिजायर्स होते हैं हर एक इनसान ट्राइ करेगा कि उसे पूरा करके ही जाए इसी जनम में अगले जनम में आपके लिए ज्यादा डिजायर्स होंगे उस जनम के लिए कहीं न कहीं ये कुछ ऐसा भी होता है कि इस जनम से भी कुछ इच्छाएं ऐसी होती है कि जो अगले जनम में कैरी फोवर्ड होती है लेकिन वो अलग बात है वो बहुत ही ज़्यादा डीपर टॉपिक है यकिन जो छोटी छोटी इच्छाएं होती है वो हमेशा हर एक इनसान, हर एक आत्मा कोशिश करेगी कि वो इसी जनम में उस इच्छा को पूरा करके बाद में जाए तो वो अब ऐसी कोई इच्छा की अगर हम बात करे तो वो क्या हो सकता है तो अगर कोई अगर किसी बज़ुर्ग की हम बात करे कोई बज़ुर्ग इनसान बहुत ही ज्यादा अच्छी उसने लाइफ जी है एक ऐसी उमर पे आ गए हैं कि शायद सभी लोग उतनी उमर पे accept करते हैं कि लाइफ स्पैन इतना हो सकता है इतनी उमर तक तो ऐसे किसे इनसान के घर पे उसके बच्चों के बच्चों के घर पे अगर कोई बच्चा हुआ जैसे वो दादा या दादी बने या फिर परदादा या परदादी बने तो उस इनसान वो जो बज़र्ग इनसान है उसके मन में सबसे ज़्यादा बड़ा डिजायर सबसे ज़्यादा बड़ी इच्छा क्या होगी कि वो उस बच्चे को खिलाए, वो उस बच्चे के साथ खेले, वो उस बच्चे के साथ सहर करने जाए, बच्चे को गुमाने लेके जाए, बच्चे को बड़ा होते हुए देखे, बच्चे को कुछ सिखाए, maybe schooling, ABCD सिखाए, या फिर numbers सिखाए, या फिर उसको story बोलके सुना तो यह नो यह सारे अलग अलग desires यह ऐसी इच्छाएं हैं जिनकी वजह से उस बज़र्ग इनसान का वह जो life span है वह stretch हो सकता है, you know life span is always stretchable तो वह इनसान की इच्छा बढ़ जाएगी कि जिसकी वजह से वह अपना life span भी extend कर देगा और ये मैं सिर्फ साधारन इंसान की बात कर रही हूँ तो इसलिए बस साधारन इंसान इसलिए बोला क्योंकि आपको ऐसा ना लगे कि कोई extraordinary superhuman इंसान की हम बात कर रहे हैं तो ये सिर्फ normal इंसान मतलब normal इंसान मतलब हर एक इंसान के ओपर apply होता है तो no matter how perfect somebody predicts lifespan predictions can never be accurate तो जैसे मैंने आगे भी बताए कि चाहे जितना कोई perfectly predict करे लेकिन जो जीवन जो आयूश है किसी इंसान का कितने सालों तक है वो कोई भी इंसान predict नहीं कर सकता चाहे वो कितना भी ज्यादा accurate क्यों नहों अपने methods के साथ तो ये बात दियान में रखे और समझ लीजिए राइब किस ये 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 जो topic जो friends है जो भविश्य देखते हैं उनके साथ discuss करने के बाद ही मैंने ये video बनाया है ताकि मैं आप तक 100% सच ला सकूँ तो बेशक आप इस video के उपर विश्वास कर सकते हैं तो या तो या तो ये इस video को लाइक करें कमेंट करें लोगों के साथ share कीजिए and subscribe कीजिए ये आप subscribe अगर आपने ना किया है तो कीजिए लोगों के साथ share करना बहुत ज्यादा important है because you know लोगों को ये जानना जरूरी है because you know I don't know कितने सारे लोग शाइद ये मान लेते हैं फिर डर डर के जीते हैं I don't know तो इसे लिए सही knowledge लोगों तक पहुँचे इस लिए इस video को जितना हो सके इतना ज्यादा share कीजिए आपको कुछ ऐसे लोग जरूर पता होंगे कि जो बहुत ही ज्यादा इस video की जरूरत में है तो yeah so that's it from me and thank you so much for watching बहुत बहुत धन्यवाद आपका अपने ये video पूरा देखा अपने मेरा वीडियो देखा आपने मेरी चैनल को सब्स्क्राइब किया मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए keep following the path of your soul's purpose because you are born for a reason bye झाल